नमस्कार छात्रों आज हम लोग पढ़ेंगे अलंकार जो कक्षा बारा में अनिवारी हिंदी की व्याकर्ण में महत्पूर्ण टोपिक है अलंकार अलंकार शब्द दो शब्दों से मिलकर बनाया है अलंकार से इसमें अलंकार्थ होता है संद्रिये और कार कार्थ होता है करने वाला सोंद्रिय करने वाला अर्थार सोंद्रिय में वर्दी करने वाला ही क्या कलाता है अलंकार इसे हम आबूशन भी कहते हैं जिस प्रकार हम अपने शरीर की शोभा बढ़ाने के लिए सुंदरतर बढ़ाने के लिए हम किसका प्रियोग करते हैं आबूशनों का उसी प्रकार काववे की शोभा बढ़ाने वाले तत्व क्या कहलाते हैं अलंकार इसकी परिवाशा है काववे में चमतकारी अर्थ का बोध कराने वाले तत्व को क्या कहते हैं अलंकार आगे हम बढ़ेंगे अलंकार का महतुर अलंकार काववे को क्या बनाते हैं? आकर्शक बनाते हैं अलंकार काववे को प्रभावशाली बनाते हैं और उसमें विचित्रता भी उत्पन करते हैं अलंकार आकर्शक बनाते हैं प्रभावशाली बनाते हैं और विचित्रता उत्पन करते हैं किसमें? काववे में अब है अलंकार के भेद, अलंकार के तीन भेद होता है, शब्दालंकार, अर्थालंकार, उभ्यालंकार, नाम से पता जल रहा है, शब्दालंकार जहां अलंकार शब्द में होता है, वो अर्थालंकार और जहां अलंकार दोनों में होता है, शब्द और अर्थ दोनों में होता तो वहां पर कौन सा अलंकार होगा शब्द अलंकार शब्द के हटाने पर उसके जगह दूसरा प्रियावाची शब्द प्रियुक्त करने पर अलग अगर अलंकार नश्ट हो रहा है तो वहां पर कौन सा अलंकार होगा शब्द अलंकार मतलब वहां पर शब्द में ही अलंकार रहे शब्द की जगे दूसरा शब्द रखने पर अलंकार ना श्टोर है और अगर शब्द की जगे दूसरा शब्द रखने पर भी उसका प्रियावाची शब्द रखने पर भी अलंकार बना है बना रहता है वहाँ पर कौन सा अलंकार होगा अर्थ अलंकार इसका मतलब वहा अलंकार जहां अलंकार सब्द में भी हो सकता है और अर्थ में भी हो सकता है दोनों में जहां अलंकार होता है वहापे कौन सा अलंकार होता है उभ्यालंकार आपने देखा होगा उभैचर प्राणी होते हैं उभैचर प्राणी होते हैं जो इस थल पर भी चलते हैं और जल पर भी चलते हैं जो दोनों जगे रहते हैं वो क्या कलाते हैं उभैचर कलाते हैं आगे हम देखते हैं, मुख्यत है, शब्दा लंकार और अर्था लंकार ये दो भेदी माने जाते हैं, ये दो भेदी माने जाते हैं, शब्दा लंकार और अर्था लंकार, हमारे जो सलेबस में हैं, वो शब्दा लंकार भी हैं, और अर्था लंकार भी हैं, शब्दा लंकार क प्रेक्षा लंकार, उधारणा लंकार और विरोधभास लंकार हम आगे देखते हैं अनुप्रास सबसे पहले हम पढ़ेंगे शब्दा लंकार का पहला लंकार अनुप्रास लंकार अनुप्रास लंकार वर्ण या वर्ण समूद दो या दो से अधिक बार आता है, वहां पर कौन सा अलंकार होगा, अनुप्रास अलंकार होगा, जहां काव्य पंक्ति में वर्णों के आवड़ती एक से अधिक बार हो, वहां अनुप्रास अलंकार होता है, अनुप्रास के कितने भेद बताए गए ह चार बेद बताए गए हैं, पहला छेकानुप्रास, दूसरा है वर्त्यानुप्रास, तीसरा अंत्यानुप्रास, जो था सुर्त्यानुप्रास, छेकानुप्रास, वर्त्यानुप्रास, सुर्त्यानुप्रास, और अंत्यानुप्रास, पहले हम पढ़ेंगे छेकानुप्रास छेकानू प्रासलंकार में क्या होता है एक वर्ण या वर्ण समू कितनी बार आता है दो बार आता है एक वर्ण या वर्णों का समू दो बार आता है ये बात ध्यान रखने वाली है जहां पर वर्ण या वर्ण समू कितनी बार आता है दो बार आता है कोई भी वर्ण है वो दो बार आएगा जोड़े में आएगा कै कै खै खै या टै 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 इस प्रकार से दो बार आएगा अगर वर्ण ही है इसका मतलब कै कै की दो बारा वड़ती होगे अगर वर्ण समू है तो एक ही पंक्ति में कै कै भी आ रहा है खै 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 भी दो बारा रहा है इस प्रकार से जहां वर्ण या वर्ण समू दो बार आता हैं वहाँ पर 6 का नूपरा से लंकार होता है। इसके उधारण है सब और छटा थी च्याई इसमें देखो छटा और छ्याई, 6 6 वर्ण की आवर्ती हो रही है। किसकी आवर्ती हो रही है, छे और छे की, आगला उधारण है भगवान भागे, ये भागे गलत है, भागे, भगवान भागे दुख, जनता देश की फूले फूले, इसमें देखो भै भै और फै फै, यहाँ पर वन ने होकर वन समू है, भै भै भी आ रहा है और फै फै भी आ कितनी बार आ रहे, दो दो बार आ रहे, इसलिए यहाँ पर कौन सा लंकार होगा, छे कान उप्रास लंकार होगा, अन्ति मुदार्ण है, चे तकर चलना कुमारग में कदम धरणा नहीं, इसमें चय, चय, कय, कय, यहाँ पर भी वन समू की दो बार आ वरती होरी है, दो बार आ रहे हैं, आवर्ती नहीं, दो बार आ रहे हैं, आवर्ती में और दो बार आने में बढ़ा अंतर होता है तो चै चै और कहके कि आवर्ती कार्ण से यहां पर कौन सा लंकार है, छे का अनुप्रास लंकार है आगे हम देखते हैं दूसरा अनुप्रास का दूसरा बेद है विर्त्या अनुप्रास लंकार जहां पर एक वर्ण या वर्ण समू दो बार नया कर दो से ज़्यादा बार आता है वहाँ पर कौन सा लंकार होगा विर्त्या अनुप्रास लंकार बार बार, एक से अधिक बार, क्या होती है, आवर्टी, एक बार आवर्टी और यह मतलब दो बार, एक बार आवर्टी का मतलब होता है, वहाँ पर दो बार आ रहा है, वर्ण, और दो बार आवर्टी का मतलब है, एक बार से ज़्यादा, मतलब दो बार से ज़्यादा वर्ण जा रहा है जैसे इसमें एक वर्ण या वर्ण समू अनेक बार की अनेक बार आवड़ती होती है मतलब एक से अधिक बार आवड़ती होती है एक बार तो वर्ण होता है अब एक बार आवड़ती हो गई यह एक बार आवड़ती यहाँ पर लिखा है अनेक बार आवड़ती होती इसलिए यहां पर बताया गया अनेक बार आवर्टी होती है, करने मतलब एक से अधिक बार, इसके उधान दे रखें, चारू चंदर की चंचल किर्ण ने खेल रही थी जल्थल में, यहां पर चैवन की आवर्टी तीन बार बता रखी है, इसलिए यहां पर कोन सा लंकार है, व इसलिए अन्त्य नूप्रास लंकार, नाम से इस पर रह है अंत्य नूप्रास होता है कहां पर नुप्रास होता है अंत में नुप्रास इसकी डेफिनेशन देख लीजिए उधान से जाते समझ में आए गई जब दो या अधिक शब्दों या वाक्यों या छंदों के चड़नों के अंत में अंतिम दो स्वरों की बीच के व्यंजन सहीत यदी हो तो आवर्ति होती है वहां कूं सा लंगार होता है अंतियन उप्रास लंगार होता है जब दो या अधिक शब्दों या वाक्यों या छंदों के चर्णों के अंत में अंतिम दो सवरों की बीच के वेंजन साइथ यदि हो तो आवरती हो वहां अंतरन उप्रास लंकार होता है इसमें हम देखेंगे उधान से ज़्यादा समझ में आएगा जैसे दुखी बना मंजू मना बरजांगना यहाँ पर बना मना और बरजांगना दो या दो से अधिक शब्दों में डेफिनेशन में देखो शब्दों में या वाक्यों या छंदों के चर्णों के अंत में उनकी बारे में बताया गया बना मना में और बरजांगना में देखो अंतिम दो स्वारों में definition क्यर अकोर्डिंग है अंतिम दो स्वार समान हैं किसके सहित बीच के व्यंजन सहित अंतिम दो स्वर हैं, अंत में स्वर है आ, आ से पहले स्वर है बे में मिला हुआ ए, ए और आ, ए और आ, अंतिम दो स्वर हैं, सब में समान हैं, बना में भी ए और आ, मना में भी ए और आ, और गना में भी ए और आ, और बीच में जो वेंजन नहीं तरह वो भी स्तिनों में क्या सेम है, कुन सा है ने, यह आ न हुर ई, इस परकार इन में आ वर्ति हो रही है, इसलिए यहाँ पर कॉन सा लंकर होगा, अन्त आनुपरास, मतलब शब्द के अंत में अनुपरास है, यहाँ बना, मना और ब्रजांगना शब्दों के अन्त में, बीच के व्यंजन न के सहित, बी क्योंके अंत में जिसने हम सब को बनाया बात की बात में वहकर दिखाया कि जिसका बेद किसने ने पाया यहां पर देखो बनाया दिखाया और पाया इनमें भी क्या है अंत में अंतिम दोनों स्वरों में बीच के वेंजन साही समानता है अंतिम दो स्वर है आ और आ तीनों में ये ये आ, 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 और बीच में जो वेंजन है वो क्या है? ये, आया, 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 इन तीनों में क्या है? नाया, खाया, पाया में, आ, आ, दो स्वर है अंत में और बीच में कौन सा वेंजन नहीं थे? ये, इस परकार इसमें भी कौन सा लंकार है? अंत अनुपरास लंकार तीसरा उदान है बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर पंची को छाया नहीं फला गयती दूर परिभाश्यम जैसा बताया गया था कि छंदों के अंत में छंदों के चरणों के अंत में अंतिम दोस्वरों वही बात है छंदों के चरणों यह क्या है चंद है बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर पंची को छाया नहीं फल ला गया थे दूर चरण के अंत में अपने को अंत में देखना है यहां पर खजूर है यहां पर दूर है तो खजूर में और दूर में अंतिम दो स्वर समान है बड़ा उ और र कि अन्तिम ंप्रास का भेध ंतिम अनुप्रास का भहेथ초ई है शुर्ट点 प्रासलंकार जब एक इस्थान से उच्छरित होने वाले बहुत से वर्णों का प्रियोग किया जाए उच्छान इस्थान जैसे आपने वर्ण माला पढ़ी होगी तब आपने देखा को कुण से इस्थान से कुण से वर्णों का उच्छान किया जाता है नीचे भी यहाँ पर बताया गया है आप उनको ध्यान से देख लेना एक इस उच्छान से उच्छरित होने वाले वर्णों का प्रियोग किया जाए वहाँ पर कौन सा लंकार होता है सुनने में एक जैसे लगने वाले वर्णों की बार बार आवर्थी होती है उधान दिरखा दिनान्त थाथ दिननाथ दूबते यहाँ पर दंते वर्णों की बार बार आवर्थी हो रही है कौनसे वर्णों की? दंते वर्णों की दंते वर्णों में आते हैं ते वर्ग मुख्यत ते वर्ग ले और से भी इसमें शैमिलने ले से और ते वर्ग के पांचों वर्ण ये होते हैं दंते वर्ण इसमें भी देख लो आप ते वर्ग के वर्णों की बार-बार आवरती और दे ने ते थे थे दे ने ने थे और ते इस प्रकार से ते वर्णों की बारवार आवरती होने काण से या दंते वर्णों की बारवार आवरती होने से यहां पे कौन सा लंकार है? सुर्टे नुपरा सा लंकार है. अगला उधान है तुलसी दास सहीत निसे दिन देखा तब तुम्हारी निठूराई यहां पे भी दंत अगर यह आते हैं तो इनका उचान कहां से सुनने में एक जैसे लगेंगे अगर यह आते हैं तो इनका उचान तालू से यह आप द्यान से देख लीजिएगा कुछ निचे भी है तो उम्मिद करता हूं आपको समझ में आया होगा धन्यवाद